दिल्ली के मंगोलपुरी इलाके में बजरंग दल कार्यकर्ता रिंकू शर्मा की हत्या कर दी गई, जिसके बाद माहौल तनावपूर्ण बना हुआ है। पुलिस ने इस मामले में चार आरोपियों को अब तक गिरफ्तार किया है। भाजपा नेता कपिल मिश्रा, एक्ट्रेस कंगना रनौत समेत कई लोग इस मामले में कड़ी कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। बता दें कि मंगोलपुरी इलाके में बुधवार रात करीब आधा दर्जन हमलावरों ने 25 वर्षीय युवक रिंकू की हत्या कर दी। हत्या के पीछे एक कार्यक्रम के दौरान हुए विवाद को वजह बताया जा रहा है। हत्या के बाद दो समुदायों के बीच तनाव जैसे हालात बन गए हैं। एहतियातन आसपास पुलिस फोर्स को लगाया गया है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के बाद परिजनों को सौंप दिया है। पुलिस आसपास लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज चेक कर रही है। रिंकू शर्मा बजरंग दल और भाजपा की यूथ विंग का सदस्य था। पुलिस के मुताबिक रिंकू के बड़े भाई मनु शर्मा के बयान पर पहले हत्या की कोशिश, आर्म्स एक्ट के तहत केस दर्ज किया गया था, लेकिन रिंकू की मौत के बाद हत्या के सेक्शन को जोड़ दिया गया है। 19 वर्षीय मनु शर्मा ने बताया कि वह माता पिता व दो भाइयों के साथ मंगोलपुरी स्थित ब्लॉक में रहता है। घर में पिता अजय शर्मा, मां राधा, बड़ा भाई रिंकू और छोटा भाई आशु है। मनु का आरोप है कि घर से कुछ ही दूरी पर ब्लॉक में ही दानिश, इस्लाम, मेहताब और जाहिद उर्फ छिंगू रहते हैं। रिंकू इन चारों के बीच दशहरे पर राम मंदिर पार्क में प्रोग्राम को लेकर कहासुनी हो गई थी। बताया तो यह भी जा रहा है कि दानिश अपने रिश्तेदारों इस्लाम, मेहताब, जाहिद के साथ बुधवार रात करीब साढ़े दस बजे घर के सामने गली में आया। सभी के हाथों में हथियार और डंडे थे। ये लोग रिंकू के घर के बाहर आकर गाली गलौज करने लगे। मनु और उसके भाई रिंकू शर्मा ने टोका कि गली में महिलाएं रहती हैं, इसलिए यहाँ गाली गलौज ना करो। इस दौरान कहा सुनी बढ़ गई। आरोप है कि इस्लाम ने आकर रिंकू का गला पकड़ लिया और हमला कर दिया। मेहताब ने रिंकू पर चाकू से ताबड़तोड़ हमला किया। चाकू रिंकू की रीढ़ की हड्डी में फंस गया। जब मनु और रिंकू चिल्लाने लगे तो रिंकू का दोस्त भी आ गया। जब उसने बीच बचाव किया तो चारों ने उस पर भी हमला कर दिया। मनु अपने भाई रिंकू को संजय गांधी अस्पताल ले गया, जहां रिंकू और उसके दोस्त को भर्ती कराया गया। डॉक्टरों ने रिंकू के शरीर से चाकू निकाला। इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। पुलिस ने संबंधित धाराओं में केस दर्ज कर चाकू को जब्त किया। वहीं रिंकू की हत्या के बाद सोशल मीडिया पर लोग एक्टिव हो गए हैं। उसकी हत्या पर रोष जाहिर कर आरोपियों को मौत की सजा देने तक की बात कहने लगे। यूजर्स इस हत्या को सांप्रदायिक हत्या करार दे रहे हैं। वहीं ट्विटर पर जस्टिस फॉर रिंकू शर्मा का ट्रेंड चल गया है।
रिंकू के लिए न्याय की मांग करने वालों में मशहूर एक्टर कंगना रनौत, प्रणीता सुभाष, आंध्र प्रदेश भाजपा के महासचिव एस विष्णुवर्धन रेड्डी, यूट्यूबर एलविश यादव शामिल हैं। मृतक रिंकू की मां राधा शर्मा ने कहा कि वह जन्मदिन पार्टी में गया था, वापस आया तो उसे घर से घसीट कर ले गए और चाकू से गोद दिया। उन्होंने कहा था कि इतना खून बह रहा था कि पूरी गली भर गई थी। रिंकू शर्मा की मां राधा शर्मा ने बताया कि वह सभी लोग लाठी, डंडे, चाकू के साथ लेकर आए थे। उन्होंने मेरे बेटों को बहुत मारा, लेकिन वो अपने आखिरी शब्दों में भी जय श्री राम बोल रहा था। मृतक के पिता अजय शर्मा ने बताया कि मेरा बेटा जन्मदिन की पार्टी से वापस आया, तभी हमलावर आए और पीछे से हमला कर दिया। मेरा बेटा बजरंग दल से जुड़ा हुआ था, इसलिए वह उसको बार बार धमकी देते थे। उन्होंने मेरे बेटे को चाकू मारा और मुझे बोलकर गए कि हमने तेरे बेटे को मार दिया। वहीं भाजपा नेता कपिल मिश्रा ने रिंकू शर्मा की हत्या पर कहा कि ये सभी अपराधी पकड़े जाने चाहिए और इनको केवल फांसी की सजा होनी चाहिए। दिल्ली पुलिस को चिंता करनी चाहिए कि दिल्ली में इस प्रकार हत्याएं क्यों हो रही हैं। हम आपको ये भी बता दें कि 5 अगस्त को शोभा यात्रा निकालने को लेकर झगड़ा हुआ था। दूसरा पक्ष पार्क में हनुमान चालीसा कराने से नाराज रहता था, चंदा काटने को लेकर भी नाराजगी थी।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.